दोस्तों मैंने दो दिन पहले एक वीडियो डाला था जो RBI के वाइट लिस्ट क्या होने वाला है वो उसके ओपर मैंने वीडियो डाला था तो उसी वीडियो में बहुत सारा कॉमेंट्स आया जिसमें मुझे लगा कि बहुत सारे लोग इस वीडियो के थुरू पड़के मैं आप लोग का जो भी सॉलिशन जो भी प्राब्लेम से उसका सॉलिशन में आप लोग को बता दूंगा तो वीडियो पुरा एंट तक देखिए लेकिन उससे पहले मैं आप लोग को यही बोलूँगा कि अगर आप लोग नए हो मेरे चनल पर सब्सक्राइब दूस सबसे पहले आपको नोटिविजन दू मिले ठीक है दोनों टॉपिक अलग अलग रहे था यहां पर यहां पर भी टॉपिक अलग है मतलब लोन रिकरडिंग यह है आप लोगो ट्रीक्स वगर बहुत सब कुछ उहां पर देखने को मिलेगा तो आप लोग जाके वहां पर वीडियो के थूँ वीडियो एंट तक देखिए तभी आप लोगो पता चलेगा नहीं तो आप लोगो समझ में नहीं आएगा तो चलिए जैसी कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हूं कि यह जो है मेरा चैनल का डैसबोर्ट खुला हुआ है और यह देखी जो चैनल ज यहासा कुछ है जिसमें बोलना जरूरी है आप लोगों का कंफ्यूजन जो है वह मैं दूर कर दूंगा यह सी वीडियो के थूँ ठीक है तो मैं पहले से स्टार्ट करता हूं जो की कॉमेंट्स यहां पर मैं देखता हूं यहां पर क्या है यहां पर देखिए यह पहला कॉम को money problem हो गया है अब क्या करें तो देखिए पहले आप लोगो यह बता देता हूँ अगर आपने 6 EMI भर्द हैं लेकिन आपने यहाँ पर कोई आप का नाम नहीं बोला है कौन से आप से लिए है चलो कोई बात नहीं सभी NBFC हो कोई दिक्कत नहीं है अगर NBFC से NBFC से अगर आप लोग repayment कर रहे हो time ली और कभी कबार आपका जो amount overdue हो जाता है आपको परिशानी हो रहा है payment करने में तो आप लोग क्या करो सीधा जो company जहां से आपने लोन लिया है उस company को direct mail करो कि sir जो मेरा अभी condition है फिलाल सही नहीं है थोड़ा मुझे time चाहिए तो यह तरीका का आप लोग पूरक आपका जो भी problem से वो company को mail के थूँ आप बताओ फिर देखो कि आपको उसमें क्या reply मिलता है reply तो मिलेगा आप लोग time मांग दे हो आप time ले लो वहाँ पर time लेकर उसका repair कर दीजएगा ठीक है इसमें कोई दिक्कत नहीं है आप लोग को time दिया है क्या करू सर पापा ममी बहुत रो रहे हैं क्या वो करू सर प्लीज दीए reference नंबर पर call तो जाएगा आप अगर phone रिसीब नहीं करते हो या फिर आप payment नहीं करते हो तो यह लोग क्या करते हैं आपको डराने के लिए आपके घरवालों को phone करते हैं लेकिन आप सब को पता ह हो आपको अगर इस तरीके का problem हो रहे है देखिए आप खूझ से तो रोक नहीं सकते आपको क्या करना है आपको company में जहां से mail मतलब money view से अगर आपने loan लिये हैं तो आपको money view में direct mail के through mail करना है कि देखो पहला बात है कि आप RBI registered हो और RBI के guideline ननुसार आप लोग किसी भी लिस्ट को call नहीं कर सकते हो अगर ऐसा करते हो तो मैं RBI में Ombudsman schemes में आप लोग के खिलाप complaint गर्च कर दूँगा मुझे तोड़ा time चाहिए आप मुझे time दो इस तरह का harassment ना करो यह simple request mail के थ्रू आप भेज़ दो जो भी problems आप लोग face कर रहे हो problem बंद हो जाएगा दोस्तो उसका बाद next बाला देखते हैं कैसी से loan लिया है मैंने repayment करू या नहीं मैं repayment करू या नहीं देखिए कैस यह application जो है यह RBI registered है अगर आपने पैशा लिया है RBI registered application से तो आपको timely payment करना जरूरी है क्यूंकि अगर आप लोग payment नहीं करते हो तो आपका civil में यह so करेगा civil में report क करेगा अपका civil इतना जाधा डाउन कर देगा आपको future loan नहीं मिलेगा इससे जाधा कुछ नहीं होगा आप लोगों को सिधा बात यहीं बोलूगा कि कोई case कोई court कोई police कुछ नहीं होगा इसके अंदर सिर्फ आपका civil गिरा देगा तो आप लोगों को यह अगर payment करना चाहि देगा बाद में तो यह है इसका जबाब ठीक है उसके बाद देखिए नीचे में स्क्रॉल करता हूं थोड़ा सा सर NBFC company से 1,60,000 loan लिया है एक भी पैसा payment नहीं कर पा रहा हूं मेरे साथ क्या होगा सर तो यहां पर दिखिए नीचे और एक reply है कुछ नहीं होगा बस आपका civil down होगा और कुछ नहीं होगा यह किसी ने उसका reply का जबाब दे दिया है यह जो सवाल है देखिए 1,60,000 किसी ने company में आपको दिया है किसी का पैसा अगर कोई लेता है तो वो तो आसनी से छोनने वाला नहीं है ना क्यूंकि वो आप लोगों को पैसा दिया है वो पैसा उन लोग को लिना है आप लोगों को problem harassment करेगा लेकिन RBI उसके पीछे है ठीक है RBI जो guidelines दिया है वो उससे बाहर नहीं जा सकता है आप लोगो जितना भी problems face करना हो जितना भी आप लोग मतलब यह जो है amount अगर आप payment नहीं कर पाते हो सिर्फ civil में effect करते है यह बात सही है civil में ही effect करेगा civil आपका down हो जाएगा और civil में वहाँ पे आपका amount so करेगा active so करेगा वहाँ पे आपका amount close नहीं होगा ठीक आपको पता है मैंने जो लिस्ट बना है Amazon Pay Later Flipkart Pay Later यह जो है यह आपका सिबिल खरब करतेगा simple भासा में अगर इस तरीके का जवाब जो भी आप लोग सवाल मन में आ रहे हैं उसका एक ही जवाब है हाँ आपका civil बिगड़ जाएगा civil खरब हो जाएगा आपका पुरा तो next बाला देखते हैं आपके घरवालों को फोन नहीं करेगा यह जो सोच आप लोगों का यह गलत सोच है क्योंकि यह जो भी application है जहां से भी आपने लोन लिया है फ्रॉड का अलग बात है अबका जो भी आप लोगों के पास जाता है वो contact list उन लोगों के पास रहता है और उसी contact list के तूर आप ल नंबर्स पर कॉल करके harassment कर रहे हैं ठीक है तो यह कोई दिक्कत वाली बात नहीं है RBI तो पुरा guidelines दे चुका है अब RBI खुझ से अगर इस तरीका गाइडलेंस जारी किया है यह कर रहे हैं तो आप लोगों के इसमें एक और question जो मैं दिखा था सबसे पहले जब मैंने वीडियो पोस्ट किया था तो वह question अभी मिल नहीं रहा है वह question क्या था कि सभी जो application है वो तो RBI registered निकल गया अभी क्या हम लोगों को payment करना ही होगा यह सवाल सब के मन में आ रहा है तो दोस्तो मैं आप सबको यही बताऊंगा कि देखिए जो list मैंने आप लोगों को बताया था वो list जानने से पहले या फिर देखने से पहले आप सभी को पता था कि क्रीड भी किस्त रफिलो सभी NBFC registered है तब तो आपने रिपेमेंट का जो problem था वो सेम ही था अभी जो है जानने के बाद आप लोगों को क्या problem हो रहा है क्या वो अलग से कुछ power मिल गया है उन लोगों नहीं दोस्तो जो RBI registered है वो RBI registered है वो पहले भी था अभी भी है उसमें कुछ changes नहीं हुआ है ऐसा कि आप लोगों को list मिल जाए तो आपको ज़्यादा परिशन होगा नहीं होगा कुछ भी list निकल ले दीजिए वो list वाइट लिस्ट का मतलब क्या है जो legal application चल रहा है play store में वो एक list बनाने के लिए वो white list निकाल रहे है जिससे पता चली कि fraud application कौन सा कौन सा है Google Play Store वो application देखके वो applications जो market में उसके white list में नहीं है वो वहां से हटा देगा इसलिए जो है white list निकाल रहे है RBI के true तो इससे कोई लेना देना नहीं है कुछ problem होने वाला नहीं है अगर आप लोग के पास पैसा नहीं है तो आप लोग time लो time लेने के बाद आप payment करो अगर आप लोग के पैसा है अगर आप payment करना चाते हो तो payment कर दीजिए क्योंकि इस तरीके का problem अगर आप लोग face होता है कि अगर आप payment कर देते हो तो उसके बाद आप लोगों के पास फिर से पैसा वापस मांगेगा ऐसा नहीं करता है आप लोगों को जब अगर आप लोगों को सामने ला दिया तो दोस्तों मुझे लग रहा है कि आप लोगों के जो confusion था वो सायद धूर हो चुका है दोस्तों अगर आप लोगों के वीडियो अच्छा लागा तो प्लीज मेरे वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजेगा सब्सक्राइब बेटन प् जय हिंद जय भारत